चलिजी बात करते हैं कि HVC वर्क को स्टार्ट करने से पहले हमें ये चाहिए जैसे आपने लाइटिंग पढ़ा तो लाइट में आपने ये एक एनालिसिस किया था कि किस तरह के स्पेस के अंदर कितनी इलुमिनेशन की आपको जरूरत पड़ेगी उसके बाद ही तो अपने सेम इसी तरह आपको पहले ये पता होना चाहिए किस स्पेस के अंदर कितने एर फ्लो की जरूरत है उसके बाद ही आप वो डिसाइड कर पाएंगे अब अगर मैं किसी स्पेस को यहां आकर के सेलेक्ट करता हूँ स्पेस को सेलेक्ट करते ही मुझे पता चल जाता है कि वह यह स्पेस का नेम और नंबर क्या है स्पेस में मुझे ये डिटेल ही मिलती कि सप्लाई एर फ्लो कितना है क्योंकि यह तो मुझे पताना पड़ेगा अब आपको कैसे पता लगेगा एनालिसिस करने के बाद पहली चीज यूनिट पे ध्यान दे, air flow लिटर पर सकंड में आ रहा है, मुझे चाहिए होता है cubic feet per minute, इसे कहता है cfm, मैंने unit press किया un, un करने के बाद मैं जा रहा हूँ, यहां से मैंने बोला, change किया discipline को hvac में, hvac में air flow लिटर पर सकंड पे नहीं, मुझे चाहिए cubic feet per minute पर, मैंने इसे set किया, ok किया, that's all, अब space को अगर मैं select करता हूँ, तो मुझे वो cfm में दिखा रहा है, अब देखो simple za logic सुनो, तीन option आते हैं, एक है specified supply air flow, एक है calculated supply air flow, एक है actual supply air flow, अब माल लो आपने heat load calculation किसी दूसरे software पर किया, जैसे hap होता है, या manually e20 sheet excel पर किया, तो आपके software को कैसे पता लगेगा, कितना heat load है, आपने calculate किया, आपने बोला यहां आकर, कि भाईया, इस space में हमने calculation किया है, 750 cfm की जरुरत है, manually अगर कहीं और किया, किसी other software पर, तो यहां आकर specified वाले option में, आप वो value डाल देंगे, बात clear होगे जी, अगर आपको revenue करना है, heat load calculation करने के लिए, वो भी आप कर सकते हैं, जब हम heat load calculation Revit में use करेंगे, तो वही value computed में आ जाएगी, और वही value specified में आ जाएगी, दोनों values एक ही जगा, मर्ज हो जाएंगे अपने आप, फिर जब हम यहां air terminal लगाएंगे, और बोलेंगे कि भाईया, इस air terminal से इतना flow आएगा, वही value actual में update हो जाएगी, इसलिए तीन option होते हैं, specified, calculated, actual, बात समझागे, चलिएगी, heat load calculation पर जाने का सबसे आसान तरीका, आप उपर की तरफ analyze में जाएए, analyze में जाने के बाद आपको मिलेगा hitting and cooling load, चीक है, अगर आप लोगों के पास 2021 या उससे पुराना version है, आपको direct ये option मिल जाएगा, अगर आपके पास 22 या 23 है, तो आपको ये option नहीं मिलेगा, ठीक है बाद, अगर 22 या 23 है, तो उसके कुछ settings अंदर से change करनी पड़ती हैं, जिससे ये option enable होता है, heating and cooling load पर click करेंगे, एक window open हो जाएगी, वहाँ पर आपको सारे spaces नजर आएंगे, highlight हो रहे हैं, क्योंकि हमने ground floor पर ही अभी काम किया है, आप यहाँ आके बता दीजे कि भईया, आपकी building का type कैसा है, वो कोई garage है, museum है, कोई office है, कोई hotel है, कोई क्या है, उस building का type आपको बताना होगा, मैंने बोला कि भी आप office space है, उसकी location क्या है, location पर depend करता है, क्योंकि weather condition, वहाँ का temperature, हर चीज़ पर effect डालता है, मैंने बोला हमारा जो project है, वो डली में है, search करो जी डली, यह कहरा new Delhi India, हमने बोला बिलकुल, यह कहरा क्या यह value उठा लो, हमने बोला ठीक यार उठा लो, कोई बात ने, यह value अगर मैं आपको browse करके दिखाऊं, यह value उठाता है, वो सबसे closest हमारे है, दिली सफदर्जम, वह से उसने data उठा लिया, कौन सा data, dry bulb temperature, wet bulb temperature और mean daily range क्या है, इसके हिसाफ से उसे temperature मिल गया, ठीक, site पे जाकर default site वही हो जाएगी, जो भी आपने लिया, location, चलो गी, ground हमारा वही है, हमारा नया phase है, silver space tolerance, अब जो को silver space tolerance को समझना भी ज़रूरी है, आपके बहुत काम आएगी च आपको दिखा भी दें, साथ साथ, क्योंकि visibility देखने के बाद चीज़ जादा अच्छी समझाती है, image में दिखा ये जी बस, देखो जैसे ये example, आप spaces बना रहे हो ना, जैसे ये space बनाया, ये space बनाया, उनके बीच में, ये जो cavities हैं, जो shaft हैं, वो हमारे silver space tolerance कहलाती है, ये silver space है, तो silver space का tolerance कितना दिया जा सकता है, कितना लिया जा सकता है, 3 or 4.8, 3 or 4.8 का मतला होता है, 1 feet, तो ये depend करेगा size क्या है, अगर कहीं पर 3 feet का gap आ रहा है, तो आप 3 feet ले लेंगे, कही 1 feet का gap है, तो आप 1 feet लेंगे, तो आपके architecture model में क्या है, उसी के हिसाब से, आप silver space tolerance को लेते ह हैं, by default वो 1 feet के around दिखाता है, अगर मैं आपको इस setting को save करूं, as it is, जितनी save हुई है, और मैं यहाँ आ करके di press करूं, यानि के dimension और center से center देखूं, तो center से center के बजाए, मुझे देखना होगा, इस face से, तो ये center line की जगा wall face मैंने बोला, यहां से यहां तक का गया, यह 460 है तो जब मैं hit load calculation करूंगा, मैं यहां पर silver space tolerance की value डाल दूँगा, चीक है, building envelope में आए, कि आपको केवल exterior elements पर निकालना है, या सारे function parameter consider करने है, जैसे बीच में building के door है, उसके अलग अलग function है, door का अलग function होता है, window का अलग function होता है, roof का अलग, floor का अलग, हमें तो सारे function consider करन building का type कैसा है, आप single system, VAV system लगाएंगे यहाँ पर, या आप यहाँ पर लगाएंगे fan module, या variable refrigerant flow, VRF system लगाएंगे, यह काम होता है, जो HVAC designer होता है, वो decide करता है, कि आपके पास किस तरह का system आप महाँ लगाएंगे, वो system आप यहाँ चूज कर लेंगे, schematic type क्या है building, यानि में यह सारे options आएंगे, roof, wall, interior, ceiling, floor, slab, door, exterior window, interior window, skylights, क्योंकि हर एक की property है, कहीं से sunlight आ रहे ही होगी, लकडी होगी, कहीं पर आपने कोई wall putty paint किया है, brick wall है, सबका temperature absorb करने का pattern अलग अलग होता है, तो उसने उन सारे material को धियान में रखते हुए, हर एक factor के U factors यहाँ दिये minor heat load calculation करता है, manually E20 sheet पर वो सारे U factor को consider किये जाता है, building infiltration class, जैसे generally हम अपने residential या commercial space की बात करें, जैसे आप center को देख सकतो, जब भी कोई partition मिलेगा, आपको gapings नजर आ जाएंगे, यानि कि यह loose type है, basically, आप infiltration class, loose में आई गाई, जितने residential, अगर हम बात करें, जैसे हमारे पास medical dumps में, जो laboratories होती है, जहां पर research आप कुछ चल रही है, वहाँ उनको हम tight रखते हैं, tight का मतलब क्या है, कि वहाँ से air loose नहीं होनी से यह, leakage नहीं होनी से यह, जितना intake होता है, उतना ही exhaust होता है, complete 100%, fresh air आप जब तो office space है, तो obviously loose ही होगा, building infiltration class, report type को standard ही रखा, अगर और ज्यादा detail में जाना हो, space wise अलग अलग, तो आप details में जाएंगे, details में जाने के बाद यह सारे spaces खोलेंगे, select करेंगे कि वहाँ यह mechanical है, अब 001 mechanical का मतलब mechanical room है, उस mechanical room के लिए आप यहाँ browse करेंगे, कि वहाँ space का type कैसा है, उस mechanical room के लिए कोई waiting area है, कोई electrical या mechanical room है, मैंने वो select कर लिया, कि mechanical room है, select करके मैंने okay क्या, mechanical room यहाँ आ गया, बात सही है, same इसी तरह waiting पे गए, waiting पे जाकर आपने यहाँ browse पे किलिक किया space type, और आप नीचे की तरह आएंगे, तो आप देखो, कहीं कोई waiting area का option है, क्या, डब्लू, डब्लू बर दो waiting area नहीं है, reception या waiting, तीन options है आपके पास, लेकिन यह hotel का है, motel का है या transportation का है, ओफिस का कोई, ओफिस का open plan हो सकता है waiting area, और हमारे पास, lobby ले सकते हैं, simple, आप ok करेंगे, तो हर एक space का space type define करेंगे, और save कर देंगे settings, अगर calculation करना होगा, तो save के बाद calculation पे click कर दो calculate, वो हर एक space का calculation करेंगा, यह कुछ time लेगा थोड़ा सा, और आपकी report generate कर दी जाए, जब आपकी report generate कर दी गई, जितने भी space आपने define किये थे, वो सारे space, उनका area, उनका volume, उनका peak cooling, load, उनका cooling, air flow, आगया जी, cfm में, अब आपको मैं वाफस ले जाता हूँ, और आपको किसी space को select करके दिखाता हूँ फिर से, यह office space है, मैंने जागे इसको select किया, तो इनको minimize कर दो, आगया, किसना चाहिए, 197.6 cfm का आपको यहाँ requirement ह जब हमारे पास lighting का पता चल गया था, उसके बाद light place की थी, जब हमें यहाँ की requirement पता चल गी, तो अब supply का terminal यहाँ लगा दिया जाए, हमने बोला, एक काम करते हैं, इस tag को तो हटा देते हैं, सारे tag की हमें ज़रुरत नहीं है, हमें यहाँ पर ceiling पर, इसकी height पर ही, एक air terminal ल जाकर यहाँ से air terminal सेलेक्ट कर सकते हैं, 80 पे जैसे ही click करेंगे, यहाँ जाएंगे, तीन option मिलेंगे, supply, return, exhaust, अभी हम supply की बात कर रहे हैं, हमें supply देनी है, इस space के हिसाब से हमारा ceiling height है, 2438 का, जैसे हम यहाँ लेकर आते ही, यह देखो supply दे रहा है है, चारो से direction से निकल रहा इतना बड़ा even space है कि हम अराम से एक को center पे रखे काम चला सकते हैं, जैसे ही आपने इसको place किया, place करते ही उपर इसका flow आ रहा है, कितना है, हमें required है 197 something की, मैंने बोला 200 CFM की हमें जरूरत है, थोड़ा बहुत मारी जी next आ लेके चले, अब आपका अगर मैं यह space select करता कि मुझे इतनी जरूरत थी, मेरा इतना actually यहाँ apply हो गया, इसी तरह इसका एक analysis, इसका एक schedule भी बना लिया जाए साथ साथ, तो again जाएंगे, schedule, right click, new schedule quantity, यहाँ जाते हैं, किस के लिए बनाएंगे, schedule spaces के लिए, उसको नाम दे दीजिए, और आपने बोला, air flow analysis, मैंने इसे okay किया, यहाँ आने के बाद मैंने सबसे पहले तो भी number, नाम और living, तीन चीजिए आगी, फिर मुझे चाहिए, calculated supply air flow, फिर मुझे चाहिए, actual supply air flow, आजाएंगे दोनों जबा, यह दोनों यहाँ add करने के बाद मुझे यहाँ चाहिए, इन दोनों का difference, तो मैं यहाँ फंचन parameter बना देता हूँ, इसको बोल देता हूँ, यह क्या है जी, एक difference है, क्या discipline है, HVAC किसका difference है, air flow का, किस से किस में, कि काम करो जी, calculated supply से, minus कर दो, actual को, फोक के, इस difference बनी है, अब difference का एक format बनाना है, condition लगानी है, लेकिन किस पे, difference पे, difference को select कर के condition पा है, अगर difference ना हो, किस के बीच, कि यह, minus के 15CFM से, plus 15CFM के बीच, value ना हो, तो उसको, इस color से highlight हो जाए, वो आप अपनी range के इसाफ से चलेंगे, जो इसा भी designer ने बोला हुआ, तो अपने बोला, यह एक चीज, safe zone में आ गई, one zero है, ठीक है जी, बात करते हैं, हमारे पास, जैस say for an example, यह area है, waiting, यहां हमारी requirement है, 1666, यह यह देख सकते है, फोय और, ग्यारा सो पांच की requirement है, तो 16 waiting को देखते हैं, floor plan पर जा करके, आप वो tag लगा भी सकते हैं, दूबारा ऐसा न, यह खाली tag, waiting 16 यह यह जी, अगर मैं इसी को select करूँ, तो यहां देखो requirement है, 1600 something की, यह निकि 1700 की आसपास ही, तो हमने बोला, एक काम करते हैं, 80, और हम बोलते हैं कि भया, एक air terminal यहां चाहिए हमें, एक air terminal हमें यहां चाहिए, एक air terminal हमें अप्रॉक्स यहां चाहिए, एक air terminal हमारा होगा, यहां पर, चाहर कर दिये, और, एक, दो, तीन, और चाहर, select होगी भी, पहले total requirement देख लो कितनी है, 1666, 68 माल लो, 1670, divide by 4, 417 आता है, 420 CFM कर देते हैं, चारो में, जो total requirement है, एक की, वो 420 होनी चाहिए, तो मेरा total काम हो जाएगा, मैं गया यहां पर, देखो जी, यह भी safe side हो गया, इस तरीके से, हर एक space के अंदर, आपको air terminal से place करके, यह पूरा balance करना है, इतना काम आप ready कर लेंगे, आगे का काम बहुत आसान हो जाएगा, सारा दिमाग यही लगना है, real मैं, उससे आगे तो बस modeling, modeling रह जाएगी, ducts routing बनाना, connections करना, same चीज़ वाफिस आजाएगी, जैसे electrical में किया था, main सारा जो concept है, वो यहाँ है, इतने portion को complete करेंगे, हम लोग Monday में, चीज़ के बार?